हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? तो देखिए एक रिपोर्ट सामने आई है, हमारी सिक्योरिटी एजेंसी की ये रिपोर्ट है। इनका कहना है कि जो Terrorist ग्रुप जो बैंड है, जैसे कि लश्कर ए ताइबा, जैश ए मोहम्मद, तो ये बताया जा रहा है कि इनके काफी गहरे संबंध Taliban के साथ हैं। और अभी ये मिलकर इवन पहले भी इन्होंने काफी सारे ऑपरेशन Taliban के साथ मिलकर कंडक्ट किए थे यूनाइटेड स्टेट्स की फोर्स के अगेंस्ट। और अभी बताया जा रहा है कि जैसे ही मामला Taliban के अंदर, यानी कि अफगानिस्तान के अंदर Taliban का जो मामला हम लोग को देखने को मिल रहा है, जैसे ही थोड़ा सा रिजॉल्व होगा तो उसके बाद इनका जो प्लान है वो India की तरफ जो है वो मूव करने का, India की, India के अंदर घुसने का Terrorist का प्लान। तो ऐसा हमारी सिक्योरिटी एजेंसी ने जो है वो क्लियरली कहा है, अपनी लेटेस्ट रिपोर्ट में बताया है। इन्होंने कहा है कि ये Terrorist ग्रुप जो है वो जम्मू एंड कश्मीर पर अटैक करना इनका प्राइमरी गोल बताया जा रहा है। और हालांकि ऐसा हम लोग होने नहीं देंगे, हमारी फोर्स जो है वो काफी स्ट्रांग है, आप सभी लोग जानते हैं, राइट। बट फिर भी हमारी सिक्योरिटी एजेंसी ने ये आगाह किया है, राइट। बट हमारी फोर्स, हम अपनी फोर्स पे बिलीव करते हैं, हमारी जो फोर्स है सबसे बेस्ट है, राइट। ऐसा होने ही नहीं देगी, हमारी टेरिटरी को प्रोटेक्ट करके रखेगी। तो आप लोग सभी जितने भी कॉमन लोग हैं, डरने वाली कोई बात नहीं है, राइट। बट एक अपडेट बस मैं आपको दे रहा हूं, मेरा उद्देश्य ये नहीं है कि डराने का अपनी जनता को, अपनी सिटीजन को। और आप जैसे कि इस चैनल के जरिए सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको बिल्कुल अपनी फोर्सेस के ऊपर बिलीव रखना है कि हमारी फोर्सेस जो है वो बहुत एक्टिव है, बहुत स्ट्रांग है, जो कि आराम से इस प्रकार के जो टुच्चे Terrorist जो हम लोग को देखने को मिलते हैं तो इनको आराम से जो है वो हटा देगी। इसका आप जानते हैं कि इस बार हमने जवाब भी दिया था एयर स्ट्राइक के चलते और उरी अटैक के बाद जो स्ट्राइक हमने करी थी, और आपको पता होगा एयर स्ट्राइक जब करी थी तब पुलवामा अटैक के बाद तब हमें, हमने सीधे सीधे जैश ए मोहम्मद के कैंप्स को ब्लास्ट किया था। तो उनमें भी गुस्सा है, बट गुस्सा करने से क्या मतलब, हम तो उनकी बैंड बजा देंगे, right. We are strong enough, right. तो अपने अंदर हमें भरोसा रखना है और हमारी सिक्योरिटी एजेंसी की रिपोर्ट के बारे में बस मैं आपको बता रहा हूं। और कभी भी कोई भी आपको इस प्रकार की नेगेटिव न्यूज दिखाई दे कि India के ऊपर खतरा है, तो अपने अंदर सिर्फ एक ही बिलीव रखना कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस जो है, हमारी एजेंसी है, दे आर स्ट्रांग इनफ कि वो हमारी बॉर्डर को अच्छे से सिक्योर करके रख सकती है और रख रही है, राइट। और हमें उस चीज पर गर्व है, राइट। अब मैं आपको बताता हूं कि इनका जो गोल है टुच्चे लोगों का, जैश ए मोहम्मद और लश्कर ए ताइबा का जो गोल हम लोग को देखने को मिल रहा है कि वो, अ, टेरर अटैक जो है वो करवाने का हम लोग को देखने को मिल रहा है इनका गोल, राइट। और, अ, और इनको सपोर्ट जो है वो Taliban की तरफ से भी मिलेगा, ऐसा हमारे एजेंसी ने जो है वो सिक्योरिटी एजेंसी ने ये, अ, आगाह किया है, बताया है, इसके बारे में अपडेट दी है एक, राइट। और इवन बताया जा रहा है कि जैश ए मोहम्मद ने अपने सीनियर कमांडर्स को भी डिप्लॉय किया है वेरियस Taliban के ऑपरेशन में, और लश्कर ए ताइबा भी अपने मेजर आर्म्ड मैन को, यानी कि अपने जो सैनिक वगैरह, जो उनके सैनिक नहीं कहेंगे, टुच्चे लोगों को, राइट, कि ये लोग जो हम लोग को देखने को मिलते हैं कि अपनी मतलब भड़का के बच्चों का ब्रेन वॉश करके इनको जो है वो इस प्रकार से बना देते हैं, राइट, Terrorist बना देते हैं। तो ऐसे लोगों को लश्कर ए ताइबा ने भी ऐसे लोगों को ब्रेन वॉश करके इनकी फोर्सेज में जो है वो भेजा है। क्योंकि आप जानते हैं गाइस, इन लोग का काम पू-, अ, जो है वो यही है कि बच-, छोटे-छोटे बच्चों को चुनना, राइट, उनका ब्रेन वॉश करना, राइट, क्योंकि खुद की तो औकात नहीं है लड़ने की, राइट, छोटे-छोटे बच्चों का ब्रेन वॉश करके जो है वो इस प्रकार की हरकत करवाते हैं ये लोग, राइट। और कई बार धर्म के नाम पे उल्टी सीधी सीख जो है वो देते हैं। आप सभी लोग इसके बारे में जानते हैं, मुझे आपको लोग को बताने की जरूरत नहीं है, राइट। बट हमें अपनी फोर्सेस पर पूरा भरोसा है और हमारी फोर्स जो है वो इस प्रकार की कभी भी हरकत नहीं होने देगी। ये चोरी छुपे तरीके से अंदर आ जाते हैं और फिर मर के जाते हैं लोग। इनका उद्देश्य तो वैसे मरने का ही होता है, क्योंकि आ, उतना दिमाग नहीं होता ना कि इनके आका जो इनको बोलते हैं बस वही बस सीख के आ जाते हैं बस और कुछ नहीं, राइट। तो ये वाली बात तो आप जानते ही हैं पूरी, राइट। खुद अपना दिमाग लगाते नहीं है कि कर क्या रहा है वो। इंसान इंसान होकर इंसान की जान ले रहा है, इससे बड़ी शर्म की बात क्या है, राइट। इंसानियत पर धब्बा है ये लोग, राइट। बोलते हैं कि ऊपर वाला इनसे खुश होगा, घटिया बातें ये सब, दो कौड़ी की। चलो आगे की बात करूं मैं आपसे तो बताया जा रहा है कि Taliban और हक्कानी नेटवर्क को जो है ये लश्कर ए ताइबा अपने आर्म्ड मैन जो है वो प्रोवाइड कराती है और इनकी आइडियोलॉजी भी लगभग सेम हम लोग को देखने को मिलती है, ऐसा गवर्नमेंट ऑफिशियल का कहना है। और हालांकि बताया जा रहा है कि अफगानिस्तान में इनका कहना है कि जैसी थोड़ी सी चीज़ें सेटल डाउन होगी तो उसके बाद इनका मेन ऑब्जेक्टिव यही होगा कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इनको शिफ्ट करना है, मतलब कि मूव करना है, इन्फिल्ट्रेट करना है, यानी कि बॉर्डर क्रॉस करके अंदर घुसना है चोरी छुपे। और इसके अलावा बताया जा रहा है कि अभी आज की डेट में अफगान अफगानिस्तान पे आप जान रहे हैं कि Taliban का कब्जा हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो अफगानिस्तान के अंदर जैसे ही Taliban का कब्जा हुआ तो वैसे ही वहां वहां की जो अफगानिस्तान की जो जेल थी जहां पर जैश ए मोहम्मद, लश्कर ए ताइबा के जो कैदी जो बंद थे, राइट, तो उनको जो है वो छोड़ दिया गया और ये ज्यादातर कैदी जो थे वो लश्कर ए ताइबा और जैश ए मोहम्मद के ही हमें देखने को मिले थे, राइट। और जम्मू रजौरी सेक्टर से जो है ये घुसेंगे, घुसपैठ करेंगे, राइट। और घुसपैठ अभी बढ़ भी गई है, हमारी फोर्सेज ने रोकना भी शुरू कर दिया है, राइट। तो ये वाली चीज़ है, क्योंकि ब्रेन वॉश किया होता है ऐसे लोगों को। अब क्या करें, अब वहां से जो है वो ब्रेन वॉश करके लोगों को भेजा जाता है और ब्रेन वॉश हुआ आदमी जो होता है उसको खुद को नहीं पता होता। जैसे आप जानते हैं कसाब के केस में भी अपने मरते दम पर आखिरी समय पर उसको समझ में आ गया कि उसने कितनी बड़ी गलती कर दी है, राइट, और उसको नरक ही मिलेगा, कोई जन्नत वगैरह नहीं मिलने वाली, राइट। अब ये क्या बताएं ऐसे लोगों को, घटिया लोग होते हैं। और आप भी अपना जो जरूर इस प्रकार की अपनी जो आपकी भी, मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी भी सोच इसी प्रकार की है कि ये सब घटिया लोग हैं, इंसान होकर मतलब दूसरे लोग यानी कि वो लोग जो कि खुद जिनकी औकात नहीं है लड़ने की, वो ब्रेन वॉश करके इस प्रकार से जो है वो भेजते हैं, राइट, ब्रेन वॉश करके, राइट, क्योंकि उन्हें पता है कि इनको जब सच्चाई का पता लग जाएगा उससे पहले ही इनसे कांड करवा दो और इनको मरवा दो, क्योंकि उद्देश्य तो इन Terrorist का यही होता है ना कि आकर मरना है, इनका मतलब बच के जाने का उद्देश्य नहीं होता, आकर तबाही करके मरने का ही उद्देश्य होता है, क्योंकि इसी इसीलिए उनकी ग्रोथ इस प्रकार से करवाई जाती है। आप जानते हैं इन सब चीजों के बारे में, नीचे कमेंट बॉक्स पर आप लोग अपना ओपिनियन भी लिख सकते हैं। और सिंस जनवरी जनवरी से ही 95 Terrorist, इस साल की जनवरी की बात हो रही है, 95 Terrorist को जम्मू एंड कश्मीर में हम लोगों ने न्यूट्रलाइज किया, हमारी फोर्सेज ने। 18 जो थे वो पाकिस्तानी नेशनल थे, ऐसा ऑफिशियल्स का कहना है। और जैश ए मोहम्मद का जो फाउंडर है, तो आप जानते हैं मसूद अजहर के बारे में, आपको पता है कि ये जो हमारी एयरलाइन फ्लाइट जो थी 1999 में आई सी एट वन फोर, जिसको हाईजैक करवाया गया था, जिसमें तीन कैदियों को जो है वो रिहा करवाया था, डिमांड थी तीन कैदियों को रिहा करने की, और ये वहीं पर Taliban का जो कंट्रोल एरिया है खंदार, वहां पर उतारी गई थी फ्लाइट और वहां पर इन्होंने डिमांड करी थी कि इंडियंस को जो हॉस्टेज बनाया गया था उनको छोड़ेंगे तभी जब तीन कैदियों को जो है वो इंडिया रिलीज करेगी। तो उस समय मसूद अजहर को जो है वो सन 2000 में जो है वो रिलीज किया गया था। आपको पता होगा इसके बारे में, ये जैश ए मोहम्मद का फाउंडर हमें देखने को मिलता है, राइट। और लश्कर ए ताइबा और जैश ए मोहम्मद की लीडरशिप अगर हम बात करें तो Taliban के टॉप फंक्शनरीज के साथ हम लोग को देखने को मिलती है हक्कानी नेटवर्क के थ्रू, यानी कि ये मतलब Taliban हो गया, जैश ए मोहम्मद हो गया, लश्कर ए ताइबा हो गया, तो ये सब एक साथ ही मिलकर जो है वो काफी वेरियस ऑपरेशन जो है वो कंडक्ट करते हैं। और यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल की सैंक्शन लिस्ट में ये सभी लोग हैं, राइट। इनका जो चीफ है काफी सारे हक्कानी, सिराजुद्दीन हक्कानी, राइट। इनका की ऑपरेटिव हम लोग को देखने को मिलता है जैसे कि खलील अहमद हक्कानी, ये यूनाइटेड नेशन के डेजिग्नेटेड Terrorist हम लोग को देखने को मिलते हैं। और Taliban जैसे ही टेक ओवर करेगा अफगानिस्तान के ऊपर तो बताया जा रहा है कि सिराजुद्दीन का भाई अनस और खलील, इनका ग्रुप जो होगा वो मतलब काबुल की सिक्योरिटी जो है वो उसको मेंटेन करेगा, मैनेज करेगा। जैसे मैंने आपको एक Taliban के एक लेक्चर में भी पढ़ाया हुआ है, मैंने Taliban कैसे बनी है, राइट। अगर आप लोगों ने वो वीडियो जो है वो नहीं देखा है कि Taliban कैसे बनी, कैसे उसकी शुरुआत हुई, किस प्रकार से वो ऑपरेट करती है, तो उस पर भी एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं इस चैनल पे आपको जो है वो वाला वीडियो मिल जाएगा। ज्यादा नहीं, अभी एक हफ्ते पुराना ही वीडियो है, आप एक हफ्ते पुराने वीडियो को सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वैसे मैं आई बटन पर भी जो है वो लगा देता हूँ इस चीज को, तो आप जो है वो आई बटन के थ्रू जो है वो देख लीजिएगा, राइट। और बा-, बाकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी Taliban की आइडियोलॉजी वगैरह आपको पता होनी चाहिए, तो आप चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। अब आगे की चर्चा करें तो ये वाली चीज इन्होंने बताई गई थी। और इंडियन, इंडियन सिक्योरिटी एजेंसी का मानना है कि लश्कर ए ताइबा और जैश ए मोहम्मद जो है उनको Taliban से भी कंटिन्यूअस सपोर्ट जो है वो मिलेगा, राइट। और Taliban और अलकायदा जो है ये आपस में एक साथ जो है वो मिले हुए हैं, यानी कि एक दूसरे के काफी अलाइंड है, मतलब कि एक ही जैसे हम लोग को देखने को मिलते हैं, इनकी आइडियोलॉजी भी एक जैसी ही है। तो इसी के साथ गाइस ये, अ, लेक्चर को मैं एंड करता हूँ। होपफुली आपको काफी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो जानने को मिली होगी। और नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखिएगा जय हिंद। और हमारी इंडियन जो फोर्सेज हैं वो सबसे बेस्ट हैं, ये आप मानिए। और मानिए क्या, ये आपको पता होना चाहिए। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज ने इतने बढ़िया बढ़िया ऑपरेशन कंडक्ट किए हैं अभी रिसेंटली, और राइट, और वो इसलिए भी क्योंकि इंडियंस को ट्रस्ट होना चाहिए और डरने की जरूरत नहीं है। ऐसे लोग जो है वो आते रहेंगे और हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज ऐसे लोगों को न्यूट्रलाइज करती रहेगी, मतलब मारती रहेगी, राइट। इसी के साथ मैं लेक्चर को समाप्त करता हूँ। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, जय हिंद।